सिंपल सी चीज आपको समझने की जरूरत है कि गूगल में ट्रैफिक लाने के तीन सबसे बड़े मेजर वेज हैं। तो गूगल का क्राउलर एक शॉर्ट टर्म के लिए आपकी साइट पे आता है तो उसको हेल्प करनी है आपको। अब क्वेश्चन इसके sitemap बनाया कैसे जाए कि अगर आपने न्यूज वेबसाइट बनाई तो आपको ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक यहां से कैसे आएगा, और वो तभी आएगा जब आपका कंटेंट क्विकली इंडेक्स होगा। That means कि आपकी साइट रेडी टू है गूगल न्यूज की सारी कंडीशंस को फॉलो करने के लिए। रिसेंटली हमने हमारे चैनल पे एक वीडियो बनाया था कि एक न्यूज वेबसाइट को कैसे बना करके आप मिलियंस में ट्रैफिक लेके आ सकते हैं, लेकिन उसी वीडियो पे बहुत सारे कमेंट्स आए कि भाई हमने न्यूज की वेबसाइट शुरुआत की है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हमारी साइट क्विकली इंडेक्स होती ही नहीं है। और न्यूज का मतलब लेटेस्ट अपडेट, अगर आपका आज का लिखा हुआ कंटेंट शाम तक या फिर इंस्टेंटली इंडेक्स नहीं होता है तो वो न्यूज एनी how outdated हो जाती है और उसमें कभी भी आपको फ्यूचर में ट्रैफिक आएगा ही नहीं। इसलिए आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे न्यूज की वेबसाइट को क्विकली इंडेक्स किया जा सकता है, गूगल की क्या-क्या गाइडलाइंस है, पूरी चीजें स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। ओके गाइस, इसी के साथ हमारा एक स्पेशल अनाउंसमेंट है कि अगर आप Supreme Campus के प्रीमियम कोर्सेज, चाहे ब्लॉगिंग, एफिलिएट, यूट्यूब या फिर कंप्लीट सिक्स कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप अभी DEAL23 के नाम से जो Promo Code है या फिर जो स्क्रीन पर दिख रहा है वो Promo Code अगर आप यूज करेंगे आपको पचास परसेंट से ज्यादा का डिस्काउंट मिलेगा, which is top of the time. मतलब कि इससे पहले इतना हैवी डिस्काउंट कभी आया नहीं है। तो अगर आप चाहें तो that coupon code is expiring soon. इस वीडियो को लाइव होने के चौबीस घंटे के बाद वो कूपन कोड बंद कर दिया जाएगा। सो मेक श्योर आप उसको जरूर ज्वाइन करें इन केस अगर आप बहुत लॉन्ग टाइम से वेट कर रहे हैं। तो बिना किसी फर्दर डिले के चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और शुरुआत करते हैं एग्जैक्टली आपको क्या करना है अगर न्यूज की वेबसाइट को क्विकली इंडेक्स करना है। तो हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। सबसे पहले चीज यहां पर हम तीन चीजों पर डिस्कस करेंगे। पहला होगा कंटेंट, कंटेंट में क्या चेंज होना चाहिए, होना चाहिए। दूसरा sitemap का क्या रोल है, और तीसरा गूगल का पब्लिशर अकाउंट क्या है। अगर इन तीनों पॉइंटर्स पे आपने काम किया तो आपकी साइट क्विकली इंडेक्स होगी। जिनको नहीं पता गूगल की न्यूज क्या है या फिर न्यूज वेबसाइट क्या होती है, सिंपल सी चीज आपको समझने की जरूरत है कि गूगल में ट्रैफिक लाने के तीन सबसे बड़े मेजर वेज हैं। पहला होता है गूगल का ऑर्गेनिक, जहां पर आप गूगल में कुछ ऐसा सर्च करते हैं और ऑटोमेटिकली यहां पे जो रिजल्ट्स दिखाई देते हैं ये होता है ऑर्गेनिक रिजल्ट्स। दूसरा होता है गूगल डिस्कवर। अगर आपने क्रोम का ब-, ऐप आपके मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करके रखा है, अगर आप उसको क्लिक करते हैं तो अल्टीमेटली आपको वहां पे एक डिस्कवर का फीड दिखाई देता है जहां पर ऑटोमेटिकली सजेशंस आपको आर्टिकल की फॉर्मेट में आते हैं, तो that is another way. और तीसरा होता है गूगल का न्यूज। तो सिमिलरली जैसे न्यूज पोर्टल्स होते हैं वैसे गूगल का भी न्यूज पोर्टल है news dot Google dot com, और यहां से मिलियंस और बिलियंस में लोग ट्रैफिक ड्राइव कर रहे हैं अगर आपका कंटेंट गूगल न्यूज के अंदर रैंक करता है। और अब ultimately it is a news, right? तो गूगल भी इस तरीके से मल्टीपल न्यूज को एक्सट्रैक्ट करता है ऑनलाइन और लोगों तक पहुंचाता है जिन जिन ने भी गूगल न्यूज की ऐप को डाउनलोड और इंस्टॉल करके रखा है। तो हमारा गोल होगा कि अगर आपने न्यूज वेबसाइट बनाई तो आपको ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक यहां से कैसे आएगा, और वो तभी आएगा जब आपका कंटेंट क्विकली इंडेक्स होगा। जिनको नहीं पता indexing होता क्या है, मान लीजिए यहाँ पे मैंने कीवर्ड सर्च किया, ये जो ब्लॉग पोस्ट दिख रहा है तभी दिखेंगे जब ये गूगल ने इसको इंडेक्स कर रखा है, मतलब इसको पोजीशन देके रखी है। अगर ये इंडेक्स होंगे ही नहीं तो अल्टीमेटली ट्रैफिक आने का तो कोई सेंस बनता ही नहीं है। तो यही चलिए बात करते हैं कि एग्जैक्टली आपकी न्यूज वेबसाइट को कैसे क्विकली इंडेक्स किया जाए। Start from point number one, आपको सबसे पहले चेक करना होगा कुछ कंटेंट के चेक्स। तो यहां पर मैंने कुछ डिटेल्स निकाल के रखी और मैं आपको बताऊंगा वन बाय वन कैसे इन चीज को इंप्लीमेंट करना है। और ये मैंने गूगल के बहुत सारे ब्लॉग पोस्ट को रीड किया, बहुत सारे डिफरेंट ब्लॉग पोस्ट को रीड करने के बाद ये मेजर पॉइंटर्स है जिस पे आपको फोकस करना चाहिए। जहां पर सबसे पहले अगर आप कोई ब्लॉग पोस्ट लिख रहे हैं, मान लीजिए कि ये ब्लॉग पोस्ट मैंने लिखा है, तो मेक श्योर करें आप वहां पर कोई तो एसईओ प्लगइन इंस्टॉल करके रखें, जो कि हाईली रिकमेंडेड है। आप रैंक मैथ जैसे एसईओ प्लगइन्स को यूज करें। इस प्लगइन को जब आप इंस्टॉल करते हैं और जब आप ब्लॉग पोस्ट लिखते हैं तो उस ब्लॉग पोस्ट के अंदर आपको एक मेटा टैग, जिसको बोलते हैं स्ट्रक्चर्ड मेटा टैग ऐड करना होगा। और वो जो होगा वो कहां पे दिखाई देगा, तो जैसे आपने प्लगइन इंस्टॉल किया आपको राइट हैंड साइड में ये आइकन दिखाई देगा। जैसे इसको आप क्लिक करेंगे यहां पर ये स्कीमा दिखाई देगा और यहां पे जो आपको आर्टिकल दिख रहा है उसको आपको स्विच करना है न्यूज आर्टिकल के अंदर। ओके, तो that is step number one. Make sure करना है कि आप करेक्ट स्कीमा ऐड करके रखें ताकि गूगल को सिग्नल जाएगा कि ये आपका न्यूज आर्टिकल है। Clear? Let's go to the next one. ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि गूगल के लिए न्यूज एक ऑथेंटिक सोर्स होना चाहिए। तो गूगल चाहता है कि सबसे पहले आपके कंटेंट के साथ में राइट डेट और उसी के साथ में किसने इसको पब्लिश किया है, किसने उस न्यूज को लिखा है, उस ऑथर का नाम भी दिखना चाहिए। ऐसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहां पर मेरा कोई ब्लॉग पोस्ट ओपन करता हूं फ्रॉम mrvyasideas.com की साइट पे, और अगर आप यहां पर आकर के देखेंगे, किसी भी ब्लॉग पोस्ट को यहां पर ओपन करके देखेंगे, मान लीजिए कि मैं ये वाला ब्लॉग पोस्ट ओपन करता हूं, तो इस पर्टिकुलर ब्लॉग पोस्ट में आपको दो चीजें दिखाई देगी, एक है डेट और दूसरा ऑथर का नाम। और इसके लिए आपको कुछ अलग से करने की जरूरत नहीं है, जो भी थीम आपने इंस्टॉल करके रखी है, अपीयरेंस में जाए, आप कस्टमाइज पे क्लिक करें, ये बेसिकली आपकी थीम सेटिंग के पार्ट में ही है। आपकी जो अगर आपने जो भी थीम इंस्टॉल कर रखी होगी ये उसी पर्टिकुलर थीम के अंदर आपको ऑप्शन दिखाई देगा। तो आपको अपीयरेंस में जाना है, यहां से कस्टमाइज के अंदर जाना है, और अगर आपने मेरी तरह जनरेट प्रेस के थीम यूज करके रखी है, जो कि मोस्ट ऑफ द लोगों को मैंने as part of a bonus भी शेयर किया, अगर आप, आप भी चाहते हैं बोनस को क्लेम करना, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन जरूर जाकर के देखें। तो अगर आप होस्टिंग परचेस करें तो अल्टीमेटली आपको as a part of a bonus मिलेगा। और यहां पर आने के बाद आपको जो लेआउट दिख रहा है, इसके बाद आपको ब्लॉग के सेक्शन में जाना है और यहां पे जो आर्काइव और सिंगल्स है, तो सिंगल मतलब ब्लॉग पोस्ट होता है, तो हर ब्लॉग पोस्ट के नीचे आपको आना है और मेक श्योर करना है display post date, display post author, ये एटलीस्ट दो मिनिमम चीजें आपको ऑन करके रखनी है जिससे कि ऑथर का नाम और डेट्स दिखाई दे, जो कि गूगल न्यूज की मिनिमम रिक्वायरमेंट है। ओके, तो that is number two checks content में करना है। तीसरा, मेक श्योर करना है आपके हर ब्लॉग पोस्ट में किसने उस ब्लॉग पोस्ट को पब्लिश किया, उस ऑथर का एक बायो एट द एंड में ऐड करना है। जैसे कि आपको दिख रहा है मेरी साइट पे एक ग्लोबल बायो आपको दिखता है, जो कि ये है। और ये एक तरीके से मैंने क्रिएट किया with the help of a Gravatar. ये एक ऐसा टूल है जहां पर आपको आपका प्रोफाइल बनाना है और इसको वर्डप्रेस के साथ में कनेक्ट कर देना, तो ऑटोमेटिकली आपकी वेबसाइट में जहां जहां पे भी आपने इसको कनेक्ट किया है वो यूजर का बायो और ऑथर का डिटेल वहां पर ऑटो पॉपुलेट होगा। और ये भी मैंडेटरी है गूगल के पर्सपेक्टिव से अगर आप न्यूज वेबसाइट पब्लिश करते हैं। तो स्टेप नंबर थ्री ये करना है। चौथा, मेक श्योर करना है कि आपकी वेबसाइट पे अगर आप कोई कंटेंट पब्लिश कर रहे हैं, आपने मान लीजिए कि पहले कोई डोमेन था उस पर कंटेंट पब्लिश कर रहे थे, अभी नए डोमेन पे स्विच हो गए, तो इस सारे डोमेन के अंदर मिनिमम 301 परमानेंट रीडायरेक्ट होना चाहिए। मतलब गूगल को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि किसी ने यहां पे क्लिक किया, बार बार आपकी यूआरएल चेंज होकर के बहुत टाइम के बाद में वो फाइनली किसी और यूआरएल तक पहुंच रहा है। इसके बजाय आप 301 रीडायरेक्ट को यूज कर सकते हो। और अगर ये चेंजेस करना है तो ये भी आइडियली ऑप्शंस आपको यहाँ पर रैंक मैथ के एसईओ प्लगइन में अगर आप रीडायरेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे भी ये ऑप्शंस आपको दिख जाते हैं। जैसे कि ये मैंने रखा है, तो जितने भी आप रीडायरेक्शन कर रहे हैं मेक श्योर उसका टाइप 301 रीडायरेक्ट रखें। अगर मैं एडिट पे जाऊंगा तो अगर आपने ऐसा कुछ चेंजेस किए हुए हैं तो मेक श्योर यहां पर आने के बाद ये 301 परमानेंट रीडायरेक्ट करके इसको एक्टिवेट करके रखें, जो जो भी यूआरएल आपने रीडायरेक्ट करके रखी है। ओके, तो that is also mandatory part. और नेक्स्ट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि गूगल न्यूज के अंदर जो भी कंटेंट आपका पब्लिश होगा, मेक श्योर करें उस पोस्ट का जो टाइटल है उसमें आपकी वेबसाइट का नाम ना रहे, पब्लिशर का नाम ना रहे, क्योंकि वो बहुत लेंदी हो जाता है और गूगल चाहता है कि वहां पर सिर्फ आप उतना ही इंफॉर्मेशन दिखाएं जितना यूजर के लिए मस्ट नीडेड है। और ये कैसे कर सकते हैं आपको, तो ऑटोमेटिकली अगर आप टाइटल्स और मेटा के अंदर जाएंगे, यहां पर अगर आप एसईओ का प्लगइन यूज करते हैं तो मेक श्योर करना है कि ये पोस्ट टाइटल ही रहे, इसके बाद में आपको यहां पर आपकी वेबसाइट का ब्रांड नेम नहीं होना चाहिए। जैसे कि आपको यहां पे दिख रहा है, यहां पे ब्रांड नेम, तो ये आपको नहीं होना चाहिए। अगर आप पोस्ट में जाए तो मेक श्योर आप यहां पर सिर्फ और सिर्फ टाइटल चूज करके रखें, इसके साथ में कोई ब्रांड नेम ना रहे, ना ही आपका पब्लिकेशन, क्योंकि गूगल न्यूज मतलब पब्लिकेशन होता है कि आप एक पब्लिकेशन से पब्लिश कर रहे हैं, आपकी जो वेबसाइट है उसके थ्रू आप पब्लिश कर रहे हैं, वो आपका ब्रांड नेम है। तो मेक श्योर करना है कि आपको टाइटल में नहीं होना चाहिए। तो that is the minimum criteria आपके कंटेंट के हिसाब से होना चाहिए। अभी जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आता है that is part number two, और ये कहलाता है sitemap. देखिए जिन जिन लोगों को sitemap क्या होता है नहीं पता, I will tell you exactly होता क्या है। जैसे मैं MR VYAS आइडिया पे जाता हूं एंड then मैं टाइप करता हूं sitemap underscore index dot X M L, तो ये वो एरिया है जहां पर गूगल का क्राउलर आता है, फिर ये पोस्ट के अंदर जाता है और देखता है कि अभी जस्ट now कौन कौन सा कंटेंट पब्लिश हुआ है, और वो सिर्फ उसी को क्राउल करके उसी को इंडेक्स करता है और उसी को रैंकिंग देता है। तो अगर ये एरिया क्वाइट अपडेटेड है, क्विकली अपडेटेड है, तो गूगल को इजीली पता लग जाता है कि यहाँ पे 100-200 ब्लॉग पोस्ट में से मेरे, मेरे को सिर्फ दो को रीड करना है, क्योंकि ये अभी, अभी जस्ट now इसमें कुछ चेंजेस आया, बाकी सब तो मैं ऑलरेडी कर चुका हूं। तो ऐसा आप क्राउलर की हेल्प करते हो। और जब न्यूज साइट आती है तो वहां पे दिन में 10 से 15 ब्लॉग पोस्ट आप पब्लिश करते हो, तो गूगल का क्राउलर एक शॉर्ट टर्म के लिए आपकी साइट पे आता है, तो उसको हेल्प करनी है आपको, ताकि वो इजीली उन 10 से 15 को फिगर आउट कर सके जो आपने इंस्टेंटली पब्लिश किया और उसको फटाफट से इंडेक्स करें, ना कि वो आपके उन हजारों ब्लॉग पोस्ट में खो जाए।
और इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपकी साइट पे दो sitemap होने चाहिए। एक जो कि जनरल sitemap जो कुछ ऐसा दिखता है जो आपका ब्लॉग पोस्ट, और दूसरा sitemap होना चाहिए जिसको बोलते हैं news sitemap. ओके, और news sitemap का होना जरूरी है, ये आपको इंटरनेट पे कोई नहीं बताएगा, ये मैंडेटरी है अगर आप न्यूज वेबसाइट को रैंक करना चाहते हो। और ये मैं नहीं कहता हूं, अगर मैं यहां जाऊं गूगल के ऑफिशियल डॉक को अगर आप रीड करेंगे तो news site maps are based on traditional site map. Okay, और आप यहां पे देख सकते हैं अगर आप न्यूज पब्लिशर है, अगर आप न्यूज से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को पब्लिश कर सकते हैं, उससे रिलेटेड डिटेल देते हैं, तो मेक श्योर आप क्रिएट करें एक सेपरेट news sitemap. और जो news sitemap होता है उसमें न्यूज नाम का कीवर्ड होता है आपके sitemap के साथ में। Now the question is कि आप ऐसा sitemap बनाएंगे कैसे, क्योंकि गूगल का सेकंड क्राइटेरिया है कि जो भी news sitemap आप बनाएंगे उसमें मेक श्योर करना है कि पिछले दो दिनों का ही कंटेंट रहे और फ्यूचर का कोई भी कंटेंट आप पब्लिश करेंगे उसमें ऐड होता जाए, लेकिन दो दिन से पुराना जो भी कंटेंट है वो उससे रिमूव हो जाए, तभी तो गूगल को इजीली समझ में आएगा। जैसे एग्जांपल के लिए आप इसको ओपन करेंगे तो अब तक मैंने जितने भी ब्लॉग पोस्ट लिखे हैं सबके सब इस sitemap पे हैं, लेकिन गूगल चाहता है कि पिछले दो दिन का डेटा ही उस sitemap में रहे ताकि वो उसको क्विकली इंडेक्स कर सके, और इसीलिए news sitemap का होना आपकी साइट पे जरूरी है। तो दो sitemap होंगे, एक तो मेन आपका प्राइमरी sitemap और दूसरा आपका न्यूज। और आपकी सिर्फ न्यूज वेबसाइट है तो सिर्फ news sitemap को बनाए, इस sitemap को बनाने की जरूरत नहीं। अब क्वेश्चन इसके sitemap बनाए कैसे जाए, क्या ये ऑटोमेटिक प्रोसेस आपको मैन्युअली जाकर के ऐड डिलीट तो जमेगा नहीं, तो उसके दो तरीके हैं। अगर आपने रैंक मैथ का एसईओ प्लगइन यूज किया है और अगर आप डैशबोर्ड पे आते हैं तो अल्टीमेटली यहां पर आपको दिखाई देगा sitemap के दो ऑप्शंस। अगर आप स्क्रॉल करेंगे, इसको और स्क्रॉल करेंगे, यहां पे दिख रहा है news sitemap, आपको जस्ट इसको ऑन कर देना है और ऑटोमेटिकली आपकी साइट पे news sitemap बन जाएगा। मैं दिखाऊंगा कैसा बनता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, ये इंश्योर करेगा कि पिछले दो दिनों के ब्लॉग पोस्ट ही आपके news sitemap में रहे, बाकी सब डिलीट हो जाए। तो गूगल की पॉलिसी को फॉलो करते आपके sitemap को मेंटेन करेगा। और जो हमारा पुराना बेसिक sitemap है वो ये वाला है, तो इसको भी इनेबल करके रखना है। बट आपको दिख रहा है ये फ्री है और ये प्रो वर्जन में आता है। Rank math news site map को फ्री में क्रिएट करने नहीं देता है, इसके लिए आपको कुछ पे करना पड़ेगा। तो भाई इसका फ्री सॉल्यूशन क्या है, कोई फ्री तरीका है जिसमें ऐसा क्रिएट किया जा सकता है? जी हाँ, इसका फ्री तरीका है और वो फ्री तरीका है वर्डप्रेस का खुद का फीचर। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले वर्डप्रेस डॉट कॉम पे जाना है और आपकी जो भी साइट उसके साथ बाय डिफॉल्ट लिंक होगी ही होगी। जो भी साइट से आपने वर्डप्रेस पे अकाउंट बनाया है वो ऑटोमेटिकली सेम ईमेल आईडी से आपको वर्डप्रेस डॉट कॉम को लॉगिन करना है और आपकी जितनी भी साइट्स आपको यहाँ पे दिखाई देगी। जैसे मेरी तीनों के तीनों साइट्स आपको यहाँ पे दिख रही है इस पर्टिकुलर अकाउंट के अंदर। तो मैंने मेरी साइट को क्लिक किया, मान लीजिए MR VYAS आइडिया को। इसके बाद में आने के बाद आपको टूल्स में आना है, फिर आने के बाद मार्केटिंग में आना है, फिर आने के बाद ट्रैफिक में आना है और स्क्रॉल करके नीचे जाना है। And then you will figure out कि आपको यहाँ पे sitemap का ऑप्शन दिखाई देगा जो कि बाय डिफॉल्ट डिसेबल रहेगा। आपको इसको इनेबल करना है, जैसे इनेबल करोगे आपकी साइट पे news sitemap बना देगा। और दिख रहा है MR VYAS आइडिया का news sitemap बन चुका है। अगर मैं इसको ओपन करूंगा तो ये सिर्फ वही ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करके दिखाएगा जो ब्लॉग पोस्ट पिछले दो दिनों में मैंने पब्लिश किए हैं, और बाकी नहीं दिखाएगा। तो गूगल इजीली सिर्फ news sitemap को ढूंढता है।
जिससे कि वो क्विकली उस साइट को न्यूज की कैटेगरी में रैंक कर सके। और ये हिडन ट्रिक है अगर आप रियली में न्यूज वेबसाइट को क्विकली इंडेक्स करना चाहते हैं। अगर मजा आया, आपने पहली बार सुना, कमेंट करके जरूर बताना, और ऐसे ही धमाकेदार वीडियोस फ्यूचर में आते रहेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। क्लियर? तो मेक श्योर आप news sitemap को ऐसे फ्रीली इनेबल करें without using a Rank Math का एसईओ प्लगइन। क्लियर? तो ये सबसे मेजर थिंग है news sitemap बनाना है अगर आप न्यूज साइट को क्विकली इंडेक्स करना चाहते हैं। Okay, let's go to the next third important part, जो कि है गूगल का पब्लिशर अकाउंट। जैसे कि आपको गूगल एडसेंस में अगर कोई एड दिखानी है तो आपको गूगल एडसेंस के अप्रूवल के लिए भेजना पड़ता है। लाइकवाइज अगर आपकी साइट को न्यूज कैटेगरी में रैंक करवाना है तो गूगल का गूगल पब्लिशर के नाम से एक पोर्टल है जो कि कुछ ऐसा दिखता है। आप देख रहे हैं गूगल पब्लिशर सेंटर। सिंपली आपको यहां पर जाना है और अभी यहां पर आकर के आपकी साइट को आपको अप्लाई करना है। कभी-कभी बाय डिफॉल्ट ये अप्रूव हो जाती है अगर लॉन्ग टाइम तक आप ऑटोमेटिकली कंटेंट पब्लिश करते हैं, अदरवाइज आपको यहां पर मैन्युअली अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए जैसा आपने गूगल पब्लिशर को ऑन किया, मेक श्योर करना है कि आपकी जो भी वेबसाइट है, जैसे मेरी M R Vyas idea dot com है जो ऑलरेडी गूगल पब्लिशर के थ्रू अप्रूव्ड है। I will show you. जैसे मैं स्विच अकाउंट करूंगा और अगर मैं पर्टिकुलर अकाउंट में जाऊंगा जहां से गूगल पब्लिशर के थ्रू ऑलरेडी अप्रूव्ड है वो साइट, तो आप देख पा रहे हैं यहां पर गूगल न्यूज में मेरी साइट लाइव दिखा रही है MR VYAS आइडिया। तो इसको आपको ओपन करना और आप देख पाएंगे यहां पर मेरी साइट कैसे दिख रही है अभी गूगल न्यूज में। अगर आप जाके देखेंगे, अगर आप इसको ज्यादा देखना चाहते हैं तो अल्टीमेटली आप जाकर के भी चेक कर सकते हैं कि आपकी साइट कैसे दिखाई देगी गूगल न्यूज के अंदर। जैसे कि एग्जांपल के लिए ये गूगल न्यूज है, राइट। अगर मैं यहाँ पे मिस्टर व्यास आइडिया टाइप करूंगा तो आपको मेरा पब्लिशर जो भी है यहाँ पे दिख रहा है आपको, यहाँ पे MR VYAS, अगर मैं आइडिया सर्च करूंगा तो आपको दिख रहा है यहाँ पे सोर्स। जैसे मैं क्लिक करूंगा तो ये मेरा पब्लिशर अकाउंट है, जैसे आप आज तक देखते हैं, एबीपी देखते हैं, तो मेरी साइट के सारे पोस्ट गूगल न्यूज में आ रहे हैं। तो ये कैसे आते हैं? अगर आपकी साइट ऑलरेडी इसके थ्रू अप्रूव्ड है तो वो ऑटोमेटिकली वहां पे डिस्प्ले हो जाता है। और जब ये स्टेटस लाइव दिख रहा है that means कि आपकी साइट गूगल पब्लिशर न्यूज के थ्रू अप्रूव्ड है। जब यहाँ पे अप्लाई करके आप भेजेंगे तो अल्टीमेटली यहां पर आपकी साइट को इन रिव्यू में देखा जाएगा, और जब आपकी साइट ऑलरेडी एक्टिव है तो लाइव देखा जाएगा। ओके, अभी मान लीजिए कि आप कुछ भेजना चाहते हैं गूगल न्यूज अप्रूवल के लिए, जहां पे आपको डेफिनेटली भेजना पड़ेगा। तो मैं एक एग्जांपल के लिए आपको यहां पे बताता हूं। मान लीजिए मेरी साइट है ब्लॉगिंग वॉइस डॉट कॉम, क्योंकि बाकी तो अप्रूव्ड है, मैं इसके बारे में एग्जांपल दूंगा। तो सबसे पहले चीज, आपकी साइट गूगल सर्च कंसोल में एडेड होनी चाहिए ताकि वो उसके थ्रू वेरीफाइड हो। फिर यहां पर आने के बाद ये जो अकाउंट है गूगल सर्च कंसोल में मेरी जो जो भी वेबसाइट है दिखाई देती है, मान लीजिए ब्लॉगिंग वॉइस डॉट कॉम, तो आपको यहां पर आपकी वेबसाइट का नाम जो कि ऑलरेडी यूआरएल, वेबसाइट आपका ब्रांड का नाम और आपकी वेबसाइट कहां पे कौन सी कंट्री में बेस्ड है वो आपको लिखना है। एंड then make sure करना आप चेक करके ऐड पब्लिकेशन, तो आपका पब्लिकेशन एक तरीके से पब्लिश हो जाता है, जो कि आपने देखा MR Vyas idea Google news में देखा तो MR VYAS आइडिया मेरा पब्लिकेशन का नाम है, जैसे आज तक होता है वैसे मेरा। ओके, इसके बाद ये करने के बाद आपको यहाँ पे ओपन में जाना है और यहाँ पे कुछ चीजें आपको फिल करनी है, जहां पे सबसे पहले आपको एडिट पे जाना है और यहां पर आपको बताना है कि आपकी साइट किसके बारे में। जैसे मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमारी साइट न्यूज के बारे में जब भी होती है तो आपको यहां पर आना है, ये न्यूज एंड पॉलिटिक्स आप सर्च कर दें। इसके बाद world wide allow all properties next पे जाना है। यहां पे आने के बाद आपकी साइट का कौन कौन सा डेटा यूजर को दिखना चाहिए वो आपको सेलेक्ट करना है। तो आपको न्यूज सेक्शन में जाना है और हमेशा फीड में जाना है और यहां पर आपको लिख लेना, पहला होम फीड होता है हमारा, जैसे कि मैं यहां पे बताऊंगा ब्लॉगिंग वॉइस डॉट कॉम और यहां पर आपको फीड और यहां पर आपको ऐड करना। तो ऑटोमेटिकली आपकी ब्लॉगिंग वॉइस डॉट कॉम पे जितने भी फीड्स जनरेट होंगे, जितने भी ब्लॉग पोस्ट हो, ऑटोमेटिकली होम के सेक्शन में दिखाई देंगे। फिर आपको जाना और आपकी साइट को देखना है कि क्या-क्या आपकी साइट की कैटेगरीज है। जैसे मैं ब्लॉगिंग वॉइस डॉट कॉम पे जाऊं तो वो था, दूसरा था आर्टिकल। आप आर्टिकल को एक बार क्लिक करो तो ये आपका सेकंड, तो इस कैटेगरी में जो भी कंटेंट पब्लिश होगा वो यूजर को दिखना चाहिए, तो वो आपका सेकंड सेक्शन होगा जो ऑटोमेटिकली यूजर्स को दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पे आऊंगा, फिर से फीड सेलेक्ट करूंगा और यहां पर लिखूंगा कि भाई ये सारा मेरा आर्टिकल है और यहां पर आने के बाद में इसको यहां पे मैं फीड सेलेक्ट करके ऐड। तो कुछ इस तरीके से आपको ऐड करते जाना आपकी साइट के जितने भी फीड्स है। इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है और ये बेसिक चेक्स अभी भी मेरी साइट पे बाकी है, सबको रिव्यू करते हुए आपको कंप्लीट कर देना है। जैसे एग्जांपल के लिए पब्लिशर की बेसिक सेटिंग, ओके, तो पहला तो इसको सेव कर देते हैं जो हमने चेंजेस किया। इसके बाद आपको go to the publisher basic setting में जाना है, लेट्स फिनिश इट अप. और यहां पर आकर के आपको बेसिक चेक्स करना, आपकी साइट का नाम, लोकेशन जो हमने फिल कर दिया, आपकी साइट का यूआरएल जो कि हमने ऑलरेडी दे दिया, और ये वेरीफाइड नहीं, आपके केस में अनवेरीफाइड आएगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहां से आकर के क्लिक करना है वेरीफाई, ताकि आपका गूगल सर्च कंसोल के साथ ये कनेक्ट होकर के वेरीफाई हो जाएगा। लेकिन मेरी यही ईमेल आईडी है जिसके अंदर मैंने गूगल सर्च कंसोल में मेरी साइट को बनाया है, इसलिए इसने ऑटो वेरीफाई कर दिया, इसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया कि सर्च कंसोल में जब मैं इस ईमेल आईडी से लॉगिन करूंगा तो मेरी साइट ऑलरेडी वहां पे लिस्टेड है। इसलिए वेरीफाइड आपके केस में नॉन वेरीफाइड आ सकता है अगर आपने दूसरी ईमेल आईडी यूज की है, तो वेरीफाई करवा देना आपको। फिर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट में आप आपके आपका खुद का जो ईमेल आईडी है वो आप दे सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि हमारी जो ऑलरेडी वहां पे जो इसको मैं दूंगा यहाँ पे, जैसे blogging voice help at the rate Gmail dot com, and then technical issue और प्रोडक्ट अपडेट से रिलेटेड कोई भी कंटेंट है भाई इसको आप मुझे ईमेल करते रहना। ऐसा करके मैंने यहाँ पे अपडेट कर दिया। स्टाइलिंग के अंदर आपको आपकी साइट के लोगो लगा देना, जैसे एग्जांपल के लिए अभी मैं ये वाला लगा देता हूं। रिमेंबर यहां पर ये लोगो का साइज आपको ध्यान रखना है, बट मेक श्योर ये सारी डिटेल्स आपको अपडेट करनी है। और जैसे कि अभी अल्टीमेटली यहाँ पे इस साइज का मेरे पास लोगो होगा तो आ जाएगा। तो ये यहाँ पे मैंने अपलोड कर दिया। ये सब करने के बाद आपको ऑर्गेनाइजेशन सेटिंग में कुछ और नहीं करना है, यूजर परमिशन में कुछ और नहीं करना है, बैक टू द सेटिंग, और एक बार ओपन में जाकर के देखना है कि और क्या-क्या सेटिंग्स बची हुई है। तो अगर आप यहां पर देखेंगे कंटेंट सेटिंग के अंदर ऑल क्लियर है, रिव्यू के अंदर अभी से अभी दो चीजें बची हुई है, सिर्फ आपको इसको अपडेट करके सिंपली यहां पर आकर के पब्लिश कर देना है, ओके। और जैसे पब्लिश करोगे वो अल्टीमेटली रिव्यू के लिए जाएगा और आपकी साइट जब भी अप्रूव हो जाएगी यहां पे दिखाई देगी कि कैसी यूजर को साइट दिखाई देगी। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं स्विच अकाउंट करता हूं MR VYAS आइडिया के अंदर, तो आपको दिखाई देगा मेरी साइट वहां पे कैसे दिख रही है जो कि ऑलरेडी अप्रूव्ड है। तो let's go and update this. तो मेरी साइट अप्रूव्ड है तो ऑटोमेटिकली गूगल इसको डिटेक्ट कर पा रहा है, मतलब गूगल न्यूज। तो ऐसी यूजर को दिखती है, जैसे होम आ गया, मैंने ऐप्स की कैटेगरी बनाई है, मैंने टेक्नोलॉजी की कैटेगरी बनाई, और ये कहां से दिख रहा है आपको, होम पेज हो गया, ऐप्स हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया। तो उस कैटेगरी के अंदर जो जो भी कंटेंट पब्लिश हो रहा है वो ऑटोमेटिकली आपके न्यूज के अंदर चला जाता है। और ये एक बार अप्रूवल के लिए जाएगा, आपकी साइट अप्रूव्ड होगी तो स्टेटस लाइव आ जाएगा। That means कि आपकी साइट रेडी टू है गूगल न्यूज की सारी कंडीशंस को फॉलो करने के लिए। तो होपफुली आपको मोटा मोटी समझ में आ गया। सबसे की तरीके हैं आपको कंटेंट में मेक श्योर करना है जो हमने चेक्स बनाए, दूसरा न्यूज का sitemap क्रिएट करना, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज गूगल पब्लिशर सेंटर है, वहां पर जाकर के आपको अप्लाई एंड अप्रूव करवाना है। होपफुली इस वीडियो में आपको क्वालिटी इंफॉर्मेशन मिलेगी, ऐसी धमाकेदार इंफॉर्मेशन आगे भी मिलती रहेगी। Supreme Campus के प्रीमियम कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं using this special promo code, जिससे आपको हैवी 50% डिस्काउंट मिलेगा और होपफुली आप भी आपकी ब्लॉगिंग की प्रीमियम जर्नी की शुरुआत कर सकते हैं। आज के लिए इतना, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।